एक जंगल में एक कौवा रहता था। वह बड़ा ही खुश और मस्ती में रहता था। पर एक बार उसे जंगल में एक बहुत ही सुंदर पंछी दिखाई दिया। वह तुरंत उस पंछी के पास गया। उस पंछी का रंग सफ़ेद था। कौवे ने इस पंछी से पूछा कि तुम्हारा क्या नाम है? पंछी ने हंसकर बोला, हंस। कौवा बड़ा खुश हुआ और खुश होकर कहा, यार तुम तो बहुत सुंदर हो, तुम्हारा रंग भी सफ़ेद है, तुम्हें तो ज़िंदगी जीने में बड़ा मज़ा आता होगा। हंस ने कहा, नहीं, मुझे ज़्यादा, मुझसे ज़्यादा भी कोई और सुंदर है। अब कौवा हैरान हो गया और कहा, वो कौन है जो तुमसे भी सुंदर है? हंस ने कहा, तोता। अब कौवा वहाँ से तुरंत उड़कर तोते के पास पहुँचा। अब कौवा उसे देखकर हैरान हो गया। तोते के गले लाल रंग और तोता हरे रंग का था। कौवे ने उससे कहा, यार तुम तो बड़े खुश हो रहते होगे, तुम तो इतने शानदार जो दिखते हो। तोता मायूस हुआ और कहा, नहीं, मुझसे भी शानदार और सुंदर तो मोर है। अब कौवा वहाँ से उड़कर मोर को ढूँढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा, लेकिन मोर उसे नहीं मिला। लेकिन कुछ दिन बाद उसे पता चला कि मोर शहर के में चिड़ियाघर में है। अब कौवा चिड़ियाघर पहुंचा और उसने मोर को देखा कि वह एक बड़े से पिंजड़े में बंद है और बहुत लोग इसके साथ फ़ोटो खिंचवा रहे थे। यह देखकर कौवे को थोड़ी सी जलन हुई। कौवे ने मोर के पास गया और कहा, यार तुम्हारी ज़िंदगी तो मज़े में ही मज़े हैं। मोर उदास हुआ और कहा, किस बात के मज़े? मैं तो भले ही दिखने में शानदार और सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी ज़िंदगी इस बंद पिंजड़े में ही गुजरने वाली। मोर ने कौवे से कहा, यार तुम तो बहुत किस्मत वाले हो, खुले आसमान में जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हो और अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से ही जी सकते हो। सो तो एक बात हमेशा याद रखना, ज़िंदगी में कभी भी अपनी तुलना किसी से मत करना, वरना एक दिन ऐसा ज़रूर होगा कि तुलना करके उसके जैसा तो नहीं कर पाओगे और फिर तुम्हारे पास भी वक्त नहीं होगा खुद को कुछ कर पाने की। दोस्तों, ये मोटिवेशनल स्टोरी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसी स्टोरी अगर देखना हो तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। Please subscribe to my channel.